हम बनाएँगे बहुत ही tasty and quick broccoli bites. इसे आप चाहे तो टिफ़िन में दे सकते हैं, पार्टीज़ में सर्व कीजिए और एल्स lunch box या फिर evening snacks के फॉर्म में भी बहुत tasty लगता है। broccoli बाइट्स बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के जितना broccoli ले लिया है। अब broccoli के जो फ्लोरेट्स हैं ना, उसे हम अलग कर लेंगे इस तरीके से हाथों से तोड़कर। अगर आपको हाथों से तोड़ने में दिक्कत हो रही है तो फिर आप नाइफ़ की मदद से भी फ्लोरेट्स को सेपरेट कर सकते हैं। इतनी देर में मैंने पानी रख दिया था बॉईल होने के लिए। अब इसे हम बॉइलिंग वाटर में डाल देंगे 10 मिनट के लिए। ऐसा करने से broccoli के अंदर अगर कोई कीड़े वगैरह होंगे ना, वो सारे निकल जाएँगे। यहाँ पे एक उबला हुआ आलू ले लिया है और उसे भी छील कर हम रेडी रखेंगे। अब 10 मिनट बाद broccoli के फ्लोरेट्स जो हैं वो अच्छे से ब्लांच हो गए हैं। एक एक फ्लोरेट्स को इस तरीके से ग्रेट कर लीजिए या फिर आप इसे ग्राइंडर के जार में डालकर भी ग्रेट कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम मैश करके डाल देंगे एक उबला हुआ आलू। साथ ही जाएँगे कुछ बेसिक स्पाइसेस घर के, जिसमें सबसे पहले स्टार्ट किया है धनिया पाउडर के साथ। फिर इसमें टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए चाट मसाला डाल दिया है। साथ ही जाएगा रेड चिली पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। रेड चिली पाउडर का जो क्वांटिटी है आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। broccoli बाइट्स को एकदम क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें मैं दो होल व्हीट ब्रेड के स्लाइसेस डाल दूँगी। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं, और एल्स ब्रेड नहीं है तो इसमें चावल का आटा डाल दीजिए या फिर बेसन ऐड कर लीजिए। से इस डिश का हेल्थ क्वोशंट तो बढ़ेगा ही, लेकिन टेस्ट भी इंक्रीज़ हो जाएगा। ये सारा मिश्रण मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसकी स्मॉल स्मॉल टिक्कीज़ बना लेंगे। टिक्कीज़ का जो शेप है वो आप अपने हिसाब से कोई भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पे एकदम सिंपल सा सर्कल शेप दे रही हूँ, और एल्स आप चाहे तो इसे नगेट्स के फॉर्म में भी बना सकते हैं। बस इसी तरीके से आप सारे टिक्कीज़ प्रिपेयर कर लीजिए broccoli के। आप चाहे तो इस टिक्कीज़ को एयर टाइट कंटेनर में फ्रीज़ भी करके रख सकते हैं रात भर के लिए। सुबह बनाना होगा उस वक्त निकालिए और बस शैलो फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पे सारे टिक्कीज़ बनकर रेडी हैं। यहाँ पे मैंने तवा भी गरम कर दिया है और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। मैं तो यहाँ पे शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो डीप फ्राई कर सकते हैं, एयर फ्राई भी कर सकते हैं इसे। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पर ही दोनों तरफ से मैं इसे पका लूँगी क्रिस्पी होने तक। ये वाली जो डिश है ना, वो हेल्थ के लिए तो बहुत ही बढ़िया है क्योंकि ये प्रोटीन रिच है और साथ ही टेस्ट में भी कम नहीं है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है इसका। ये वाली जो टिक्कीज़ है ना, आप चाहे तो इसे केचप से एंजॉय कीजिए या फिर कोई भी डिप से, और एल्स आप चाहे तो ब्रेड स्लाइसेस के बीच में रख के इसका सैंडविच बना लीजिए या फिर बर्गर बना लीजिए। ज़रूर ट्राई कीजिए, अच्छा लगे तो Like Share और Subscribe कर दीजिए। Thanks for watching, bye.